लॉकडाउन में अप्रैल ऑटो सेक्टर के लिए लेकर आया पहली बार जीरो सेल्स की सबसे बुरी खबर। बाईस मार्च से बंद पड़ा है मारुति का प्रोडक्शन। चालीस दिन के लॉकडाउन से अब तक चालीस हजार करोड़ रुपए घटी सरकार की पेट्रोलियम आय। बजट आय में पेट्रोलियम सेक्टर का बीस फीसदी योगदान। लॉकडाउन के बीच एल पी जी सिलेंडर की कीमतों में एक सौ बासठ रुपए पचास पैसे की कमी। तीन महीने में दो सौ सतहत्तर रुपए सस्ता हो चुका है L P G cylinder. E P F O ने जारी की चेतावनी, फोन या सोशल मीडिया पर आधार, यू ए एन, पैन की डिटेल देने से खाते में लग सकती है सेंध। ट्विटर पर आर बी आई ने दुनिया भर के सभी सेंट्रल बैंक को पीछे छोड़ा। साढ़े सात लाख से भी ज्यादा फॉलोअर्स के साथ बना सबसे लोकप्रिय केंद्रीय बैंक। रिलायंस जियो ने लॉन्च किया video calling app Jio Meet H D. Video की सुविधा वाले ऐप के अब तक एक लाख से ज्यादा डाउनलोड। कर्ज चुकाने के लिए रिलायंस जियो की दस फीसदी हिस्सेदारी और बेच सकते हैं मुकेश अंबानी। बोर्ड की बैठक में कहा, कई विदेशी निवेशकों ने दिखाई दिलचस्पी। मानेसर स्थित इनलेली ग्रीन ने प्लाज्मा तकनीक आधारित डिवाइस का किया निर्माण। नासा से मंजूरी प्राप्त डिवाइस कार एम्बुलेंस में मौजूद सभी बैक्टीरिया और वायरस का करेगी खात्मा। कोरोना के चलते जारी लॉकडाउन में अमेज़न को भारत में सबसे ज्यादा घाटा। दुनिया के बाकी मुल्कों के मुकाबले भारत में सबसे ज्यादा घटा रेवेन्यू। आर्थिक बदहाली के बावजूद पाकिस्तान ने पेट्रोल डीजल की कीमतों में भारी कटौती की। पेट्रोल पंद्रह रुपए और डीजल सत्ताईस रुपए प्रति लीटर सस्ता किया। कोरोना के बाद आर्थिक हालात सुधारने के लिए सरकार को विदेशी निवेश से बड़ा यकीन है। इसी कोशिश को अमली जामा पहनाने के लिए खुद पीएम मोदी ने कमान संभाल ली। अभी तक भारत के मुकाबले वियतनाम और थाईलैंड को पसंद करने वाली विदेशी कंपनीज को लुभाने के लिए सरकार सभी स्पीड ब्रेकर्स को हटाने में जुट गई है।
कोरोना काल खत्म होने के बाद एक तरफ भारत के लिए आर्थिक मंदी, बेरोजगारी और निवेश में गिरावट की समस्या तैयार खड़ी होगी, तो वहीं दूसरी तरफ चीन से विश्व की नाराजगी से उपजे मौके की भरमार भी होगी। सरकार को इस बात का बखूबी एहसास है कि कोरोना काल के बाद अर्थव्यवस्था की गिरावट से उभरने के लिए विदेशी निवेश को आकर्षित करना सबसे खास रोल निभा सकता है। ऐसे में खुद पीएम मोदी ने इस मुद्दे की लगाम अपने हाथ में पकड़ ली है। पीएम ने इसके लिए अपने सहयोगियों की बैठक बुलाई थी, जिसका मुख्य एजेंडा विदेशी निवेशकों को लुभाने को लेकर रणनीति पर विचार करना था। साथ ही निवेशकों को हर स्तर पर जल्द से जल्द क्लियरेंस देने के मामले पर विचार करना भी था। दरअसल चीन ने कोरोना को फैलाने में जाने अनजाने मदद करके दुनिया की नाराजगी मोल ले ली है। दुनिया का हर देश अपने यहां नौकरियों, निवेश की कीमत पर लॉकडाउन के जरिए इस महामारी को रोकने की कोशिश में जुटा है।
ऐसा माना जा रहा है कि चीन को इसका खामियाजा भुगतना होगा। इसका अंजाम हो सकता है कि दुनिया भर की कंपनियां चीन से निकलकर किसी दूसरे देश में डेरा डाल लें। इसी मौके को भुनाने के लिए पीएम ने गुरुवार को बैठक करके इन कंपनियों को भारत में लाने के उपायों पर चर्चा की। लेकिन भारत की मौजूदा पॉलिसियों में ये काम आसान नहीं है। दरअसल बीते दिनों आई नोमुरा की रिपोर्ट में दावा किया गया था कि बीते कुछ वर्षों में चीन से छप्पन कंपनियों ने अपनी मैन्युफैक्चरिंग को दूसरे देशों में शिफ्ट किया है। इनमें से महज तीन कंपनियों ने ही भारत में आने में दिलचस्पी दिखाई। छब्बीस कंपनियां वियतनाम चली गईं तो ग्यारह कंपनियों ने ताइवान को अपना केंद्र बना लिया। भारत को उम्मीद थी कि कम मजदूरी की दर से चीन से निकलकर कंपनियां यहां आएंगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। लेकिन इस रिपोर्ट के सामने आने के बाद अब केंद्र और राज्य सरकारें सक्रिय हो गई हैं। इन कंपनियों को लुभाने के लिए ठोस रणनीति बनाने के लिए मोदी की बैठक से पहले ही यूपी सरकार ने इन्हें लुभाने के लिए पूरा दम लगा दिया है। यूपी के एम एस एम ई मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह ने इसी हफ्ते चीन से निकलने का विकल्प आजमा रही सौ कंपनियों में से कई के साथ वेबिनार के तहत मीटिंग की। इसके बाद यूपी सरकार ने चीन में काम कर रही अमेरिकी कंपनियों को ऑफर दिया कि अगर वो यूपी में अपने प्लांट लगाती हैं तो उन्हें मनमर्जी सुविधा दी जाएंगी। इन कंपनियों में Lockheed Martin, Adobe, Honeywell, U P S, FedEx, Cisco Systems शामिल हैं। यूपी सरकार defence, pharma, food processing, electronics और एजुकेशन समेत इक्कीस सेक्टर के लिए पॉलिसी बनाकर तैयार है। इसके साथ ही पीएम मोदी ने राज्यों के साथ सत्ताईस अप्रैल को हुई बैठक में निर्देश दिया था कि भारत से कोई निवेशक छोड़कर बाहरी मुल्क में ना जाए। पीएम ने राज्यों से कहा था कि वो विदेशी निवेशकों के लिए रेड कारपेट बिछाकर रखें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई भी निवेशक देश छोड़कर दूसरी जगह जाए। इसके साथ ही गुरुवार की बैठक में चर्चा की गई कि देश में मौजूदा औद्योगिक भूमि, प्लांट, एस्टेट की बुनियाद ढांचों को बढ़ावा देने के लिए एक योजना विकसित की जाए और जरूरी वित्तीय सहायता प्रदान करनी चाहिए। सरकार इस मुद्दे पर गंभीर है क्योंकि कई रिपोर्ट्स में कहा जा रहा है कि कोरोना महामारी के बीच दुनिया भर की तमाम कंपनियां और निवेशक चीन के विकल्प की तलाश में हैं और उनकी नजर भारत पर है। आर्थिक जानकारों का भी यही कहना है कि भारत के लिए ये सुनहरा मौका है। अगर भारत इस मौके का फायदा उठा लेता है तो आने वाले दिनों में ग्लोबल सप्लाई चेन में वो बड़ा रोल निभा सकता है। आज तक ब्यूरो।
कोरोना काल में देश की अर्थव्यवस्था का हाल बदतर होता जा रहा है। मार्च में महज एक हफ्ते की देशबंदी में ही कोर सेक्टर्स की विकास दर साढ़े छह फीसदी लुढ़क गई। ऐसे में देश की इकोनॉमी को गड्ढे में जाने से बचाने के लिए बड़े राहत पैकेज की जरूरत है। इसके लिए सरकार से जी डी पी के पांच फीसदी के बराबर राहत पैकेज की मांग की जा रही है।
कोरोना काल में विकास दर से जुड़े अनुमान पर सबकी पैनी नजर लगी हुई है। लॉकडाउन संकट में पहले कुछ एजेंसियों ने भारत की विकास दर का अनुमान दो फीसदी से कम किया, फिर ये एक फीसदी के नीचे गया और अब तो जिसका डर था वही हुआ। एक एजेंसी ने विकास दर का अनुमान घटाकर नेगेटिव जोन में पहुंचा दिया है। दरअसल जिस तरह से कोरोना वायरस के संकट काल में एक महीने से ज्यादा वक्त से लॉकडाउन लागू है, सब कुछ बंद है, लोग घरों में हैं, कारोबार पूरी तरह से चौपट हो गया है और जिस तरह से अर्थव्यवस्था संकट में है उससे जी डी पी की रफ्तार पूरी तरह से थम गई है। Research and brokerage company U B S के मुताबिक दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस में विकास दर घटकर शून्य दशमलव चार फीसदी आ सकती है। यू बी एस ने पिछली बार विकास दर दो दशमलव पांच फीसदी रहने का अनुमान लगाया था। इसके पहले CRISIL India ratings, Moody's, Fitch भी जी डी पी को लेकर अपना अनुमान घटा चुके हैं। यू बी एस ने लॉकडाउन के खत्म होने के बाद हालातों को लेकर तीन तरह की संभावनाएं जताई हैं। यू बी एस के मुताबिक अगर माना जाए कि लॉकडाउन पंद्रह मई तक खत्म होगा तो कारोबारी गतिविधियां जून के आखिर तक सामान्य हो पाएंगी। दूसरी तरफ अगर लॉकडाउन जून के आखिर तक ऐसे ही चलता रहा तो आर्थिक गतिविधियों के अगस्त के पहले ठीक होने के कोई आसार नहीं है। इसके अलावा यू बी एस ने यह भी कहा कि अगर वायरस का संक्रमण बार बार फैलता है तो ये सिलसिला दो हज़ार इक्कीस की दूसरी तिमाही तक चल सकता है। सबसे खराब हालातों में लॉकडाउन अगर धीरे धीरे बढ़ता है तो देश की जी डी पी तीन से चार फीसदी तक घट सकती है। अब इसके असर से सभी सेक्टर्स बेहाल हैं। केयर रेटिंग्स की भारतीय टूरिज्म इंडस्ट्री पर आई रिपोर्ट से अर्थव्यवस्था की खस्ता हालत का अंदाजा आसानी से लगाया जा सकता है। इसके मुताबिक भारत की टूरिज्म इंडस्ट्री को दो हज़ार बीस में एक दशमलव दो पांच ट्रिलियन के रेवेन्यू लॉस की बात कही गई है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि जनवरी और फरवरी दो हज़ार बीस के बीच लगभग पचास फीसदी टूरिज्म पर इसका असर पड़ा है। अप्रैल जून के दौरान भारत की टूरिज्म इंडस्ट्री को उनहत्तर हजार चार सौ करोड़ रुपए का रेवेन्यू का नुकसान होता दिख रहा है, जो पिछले साल की पहली तिमाही के मुकाबले तीस फीसदी कम है। लेकिन मामला केवल टूरिज्म तक सीमित नहीं है। जिन सेक्टर्स को आवश्यक सेवाओं के दायरे में शामिल करके कामकाज की छूट दी गई है, वहां भी समस्याएं मौजूद हैं। मार्केट प्लेस, अर्बन क्लैप और स्विगी जैसे कंपनियों में कारोबार धीरे धीरे फिर से शुरू हो रहा है, लेकिन अभी डिमांड में कमी है। एफ एम सी जी के सामने प्रोडक्शन और सप्लाई की समस्या है। मजदूरों की कमी से कंस्ट्रक्शन की दिक्कत है। उधर किसानों की कटी हुई फसलें भी बर्बाद हो रही हैं, क्योंकि सरकार के पास इस महामारी से निपटने के लिए लॉकडाउन के अलावा कोई और एक्शन प्लान नहीं दिख रहा है। आज तक ब्यूरो।